नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ और आप देख रहे हो SS Crick Fantasy. यहाँ पर मैं आपको मैच से रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने की पूरा कोशिश करूंगा, जिसके मदद से आप एक बेहतरीन फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाने में कामयाब होंगे। After toss, pitch report, playing 11, कुछ फर्दर अपडेट, ये सभी मैं आपको telegram channel पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसके अलावा स्मॉल लीग का टीम एंड कौन सा प्लेयर आज आपका ट्रम्प पिक हो सकता है, ये सभी मैं आपको telegram channel पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसीलिए telegram channel के साथ जुड़ना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, आप लिंक के थ्रू हमारे साथ telegram channel से जुड़ सकते हो। इस चैनल पर मैं हर रोज़ इंपॉर्टेंट मैच को कवर करके डिटेल्स एनालाइज करता हूँ और स्टैटिकली एंड लॉजिकली प्रेडिक्शन देता हूँ, जिसके मदद से आप ना सिर्फ स्मॉल लीग, ग्रैंड लीग में भी एक अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो। इसीलिए इस चैनल के साथ सब्सक्राइब करके जुड़े रहिएगा। शुरुआत करते हैं बांग्लादेश और आयरलैंड के बीच में third T20I match prediction, जो खेला जाने वाला है थर्टी फर्स्ट मार्च एक बजकर तीस मिनट पर। कहाँ पर? जहूर अहमद चौधरी स्टेडियम, चट्टोग्राम पर। पिछले मैच बारिश के चलते हुए थोड़ा कट कर दिया था, मतलब सत्रह ओवर की मैच खेला गया था, लेकिन मुझे लगता है इस मैच में आपको पूरा ओवर देखने को मिल जाएगा, क्योंकि आप वेदर फोरकास्ट देख सकते हो गूगल में। सुबह थोड़ा बारिश का चांस है, फोर्टी या फिफ्टी परसेंट है, लेकिन जब मैच शुरू होने वाला है, मतलब एक दो बजकर डेढ़ बजकर, तब बारिश का कोई चांस नहीं है, आप देख सकते हो। उसके बाद फिर से at the end of the match बारिश का थोड़ा चांस होने वाला है, लेकिन तब तक मैच मुझे लगता है ख़त्म होने ही वाला है, क्योंकि पाँच बजे से थर्टी परसेंट रेनिंग चांस है, लगभग आप उम्मीद रख सकते हो यहाँ पर आपको पूरा मैच देखने को मिल जाएगा। आप देख लेते हैं पिच रिपोर्ट। पिछले दो मैच में आपने देखा था यहाँ पर जो विकेट यूज़ हुआ था ना, पूरा फ्लैट विकेट था, मतलब पूरा का पूरा फ्लैट विकेट था। बांग्लादेश ने पिछले मैच में सत्रह ओवर में दो सौ दो मार दिया था, इसीलिए आप सोच सकते हो यहाँ पर किस टाइप का पिच यूज़ हुआ था। मतलब बॉलर के लिए कुछ भी नहीं है, पूरा का पूरा फ्लैट सरफेस है। इसीलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा बैट्समैन को प्रेफर कीजिए, खास करके बांग्लादेश की टीम से। और जो इंपॉर्टेंट बॉलर रहते हैं, जैसे साकिब हो गया, टस्किन हो गया, जो विकेट टेकिंग बॉलर है, उस टाइप का बॉलर को आप ज़रूर टीम में प्रेफर कर सकते हो। टोटल यहाँ पर सात टी ट्वेंटी मैच खेला जा चुका है, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करते हुए टीम ने चार और बैटिंग सेकंड करते हुए टीम ने तीन मैच ओन किया है। फर्स्ट इनिंग्स की एवरेज स्कोर की बात करें तो वन फिफ्टी टू वन सिक्सटी, लेकिन जिस तरीके का ये पिच है यहाँ पर आपको वन एट्टी से लेकर दो सौ तक रन देखने को मिल जाएगा। इस वेन्यू के ऊपर लास्ट कुछ मैच का ये रिकॉर्ड है, आप चाहो तो देख सकते हो। और पिछले मैच में क्या हुआ था, सत्रह ओवर में बांग्लादेश ने दो सौ दो मार दिया था तीन विकेट के नुकसान पर, लेकिन आयरलैंड ने वो रन चेज नहीं कर पाया और पेसर ने टोटल सात विकेट चटका था और स्पिनर ने मतलब सिर्फ साकिब नहीं पाँच विकेट चटका दिया था। इसीलिए आप इंपॉर्टेंट स्पिनर के ऊपर, खास करके साकिब उल हसन के ऊपर आप ज़्यादा फोकस कर सकते हो। टोटल विकेट फॉल की बात करें तो पेसर और स्पिन का ये रिस्क आप देख सकते हो।
ये हेड टू हेड रिकॉर्ड है, यहाँ पर आपको स्टीलिंग और साकिब का नाम बार बार देखने को मिल जाएगा। फिलहाल आप देख लेते हैं बांग्लादेश के possible playing eleven with recent form. Liton Das के साथ आपको रोनी तालुकदार को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। लिटन दास काफ़ी अच्छा फॉर्म में है, आप देख सकते हो, कंसिस्टेंसी स्कोरिंग करके गया। रोनी तालुकदार का भी सेम है, मतलब जिस तरीके से ये पिच है उसको देखते हुए रोनी तालुकदार मास्टर पिक होने वाला है, क्योंकि ये हार बॉल को हिटिंग करने जाता है और फ्लैट पिच होने की वजह से इसको अच्छा खासा स्कोरिंग भी मतलब मिल जाता है। उसके बाद नाजिमुल हसन सेंटो पिछले मैच में इसको डिमोट कर दिया था क्योंकि इसके पास उतना ज़्यादा हिटिंग एबिलिटी नहीं है, लेकिन ये थोड़ा मतलब कंसिस्टेंसी स्कोरिंग करता है, थोड़ा इनिंग्स को बिल्ड करते हुए इसके पास थोड़ा टेक्निक है, मतलब जो क्रिकेट में जैसे होना चाहिए। लेकिन हिटिंग की ज़रूरत था पिछले मैच में, इसीलिए हृदय को थोड़ा प्रमोट कर दिया था तीन नंबर पर और सेंटो को नंबर छः या सात पर भेज दिया था। और साकिब ने नंबर चार पर पिछले मैच में बैटिंग करना आ गया था, जो थर्टी एट रन के साथ पाँच विकेट चटका भी लिया था। हृदय का भी ये रिसेंट फॉर्म है, आप देख सकते हो। शामिम हुसैन है, इसका भी पिछले मैच में प्रमोशन हुआ था, थर्टी रन मार दिया था। उसके बाद मेहदी हसन मिराज है, पिछले दो मैच से आपको मैं बोल रहा था मेहदी हसन मिराज के पास उतना ज़्यादा विकेट टेकिंग एबिलिटी नहीं है, टी खास करके टी ट्वेंटी में, लेकिन ओडीआई में ये अच्छा खासा विकेट चटकाता है। उसके बाद तस्कीन अहमद है, इसका भी रिकॉर्ड आप देख सकते हो, ऑलमोस्ट सारे के सारे मैच पे विकेट चटकाया और अच्छा खासा विकेट भी चटकाया। नासुम अहमद है, इस मैच में मुझे लगता है नासुम अहमद थोड़ा इंपॉर्टेंट हो सकता है। देखते हैं हसन महमूद है, हसन महमूद भी ऑलमोस्ट सारे के एक दो मैच को छोड़ के ऑलमोस्ट सारे के सारे मैच में विकेट चटकाया। मुस्ताफिजुर का फॉर्म कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा है, मुझे लगता है इस मैच में मुस्ताफिजुर को ड्रॉप कर दिया जाएगा, शरीफुल इस्लाम को मौका मिल सकता है। ओपनिंग बॉलर की बात करें तो तस्किन के साथ हसन महमूद और मुस्ताफिजुर को देखने को मिल जाएगा और डेथ में यही तीनों आ सकते हैं। शरीफुल इस्लाम अगर खेलते हैं तो इसका भी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो, ठीक ठाक फॉर्म है। आप देख लेते हैं आयरलैंड की possible playing eleven with recent form. Ross Adair के साथ आपको स्टीलिंग ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। आदिर का ये रिसेंट फॉर्म है, आप देख सकते हो। स्टीलिंग का भी ये रिसेंट फॉर्म है, पिछले मैच में डाक पर आउट हो गया था। टकर का ये रिसेंट फॉर्म है, पिछले मैच में पाँच रन पर आउट हो गया था। हैरी टेक्टर जो बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकते हैं, क्योंकि ये right arm off break bowler है और बांग्लादेश के सामने बहुत सारे लेफ्ट हैंडर है और लेफ्ट हैंडर के आगे ऑफ ब्रेक बॉलर हमेशा घातक शामिल होता है, इसीलिए हैरी टेक्टर का मतलब बॉलिंग करने का चांस थोड़ा ज़्यादा है और ये बॉलिंग अक्सर कर लेता है। आप देख सकते हो बॉलिंग में अक्सर एक दो करके हर मैच में ऑलमोस्ट विकेट चटकाया और बैटिंग से भी आपको बीस या दस बीस रन आपको करके दे सकते हैं, इसलिए ये भी एक इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। डिलानी है, डिलानी का ये रिसेंट फॉर्म है, आप देख सकते हो, ये लेग स्पिनर है, लेकिन लेग स्पिनर बांग्लादेश के सामने उतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं हो मतलब हो सकता और इस पिच से लेग स्पिनर को उतना ज़्यादा मदद नहीं मिलने वाला है। ड्रॉकले है, ड्रॉकले को प्रमोशन मिल सकते हैं। कुर्तिस कंपेयर ने पिछले मैच में फिफ्टी मार दिया था और विकेट ले गया था। ये टी ट्वेंटी में उतना ज़्यादा विकेट नहीं चटकाता है। मार्क अदीर का ये रिसेंट फॉर्म है, ऑलमोस्ट सारे के सारे मैच में विकेट चटकाता है। बेन व्हाइट ने पिछले मैच में दो विकेट चटका दिया था, आप चाहो तो इसको भी पिक कर सकते हो। गरम ह्यूम का ये रिसेंट फॉर्म है, आप देख सकते हो। फिन हैंड का भी ये रिसेंट फॉर्म है जो पिछले मैच में विकेट ले गया था। क्रैग यंग जो इसका इंपॉर्टेंट बॉलर है, इसको पिछले मैच में ड्रॉप कर दिया था। ओपनिंग बॉलर की बात करें तो मार्क अदीर के साथ आपको गरहम ह्यूम को पावर प्ले में बॉलिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। डेथ में मार्क अदीर के साथ ग्राहम ह्यूम और फिन हैंड भी आ सकते हैं। अगर क्रैग यंग खेलते हैं तो ये आपका मास्टर पिक होने वाला है। इसका रिकॉर्ड आप देख लीजिए, सिर्फ एक मैच को छोड़ के, सिर्फ एक मैच को छोड़ के इसका रिसेंट फॉर्म आप देख लीजिए, ऑलमोस्ट सारे के सारे मैच में विकेट चटकाया, इसलिए ये भी एक मास्टर पिक होने वाला है अगर ये खेलते हैं तो। आप देख लेते हैं fantasy team. Wicket keeper section से आपको लिटन दास को देखने को मिल जाएगा, टाकर को भी देखने को मिल जाएगा। आप चाहो तो टाकर को पिक कर सकते हो, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा small league में आप टाकर के साथ मत जाओ, आप ग्रैंड लीग में इसको पिक कर सकते हो। बैटिंग सेक्शन से आप स्टीलिंग को पिक कर सकते हो, जो बैटिंग से आपको मतलब थोड़ा बहुत रन मार के दे सकते हैं। खास करके आयरलैंड की टीम अगर पहले बैटिंग करे तब उस कंडीशन में स्टीलिंग को आप पिक कर सकते हो। सेंटो को आप पिक कर सकते हो, हालांकि पिछले मैच में इसको डिमोट कर दिया था, लेकिन ये अक्सर नंबर तीन पर ही बैटिंग करने आता है और ये अक्सर आपको अच्छा खासा स्कोरिंग स्कोरिंग भी करके देता है। उसके बाद तालुकदार है, ये मास्टर पिक होने वाला है। इस पिच के ऊपर तालुकदार से मतलब तालुकदार के बैट से आपको अच्छा खासा रन देखने को मिल जाएगा। उसके बाद हृदय को आप चाहो तो पिक कर सकते हो सेंटो के जगह। ऑलराउंडर सेक्शन से साकिबुल हसन, हैरी टेक्टर, ये दोनों मास्टर पिक होने वाला है। आप चाहो तो कुर्टिस कंपेयर और डिलानी, इन दोनों में से किसी एक को पिक करना। फिलहाल मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप डिलानी के साथ जाओ। कुर्टिस कंपेयर को भी आप पिक कर सकते हो, ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकते हैं, ये आपका चॉइस है। आप डिलानी और कुर्टिस कंपेयर इन दोनों में से फिलहाल किसी एक को पिक करना। मेहदी हसन मिराज मुझे लगता है इस मैच पे एक आधा विकेट छक्का सकता है, क्योंकि बांग्लादेश का टीम इस मैच पे थोड़ा एक्सपेरिमेंट करने वाला है, क्योंकि ये सीरीज जीत चुका है। बॉलिंग सेक्शन से मुझे लगता है मुस्ताफिजुर रहमान को इस मैच पर ड्रॉप कर दिया जाएगा। तास्किन अहमेद मास्टर पिक होने वाला है, तास्किन अहमेद को भी ड्रॉप कर सकते हैं, मतलब इसको रेस्ट दिला सकते हैं। उसके जगह शरीफुल इस्लाम को मतलब खेलने का मौका मिल सकता है, तब उस कंडीशन में मुस्ताफिजुर रहमान मास्टर पिक होने वाला है। अगर आयरलैंड की टीम पहले बॉलिंग करे तब उस कंडीशन में मार्क अदीर और ह्यूम ये मास्टर पिक होने वाला है। अगर योंग खेलते हैं तो ये भी आपके लिए मास्टर पिक होने वाला है। इस मैच में मुझे लगता है नासुम अहमद से थोड़ा विकेट मिल सकता है। हसन महमूद ये मास्टर पिक होने वाला है। आप चाहो तो नासुम अहमद को पिक कर सकते हो, अगर शरीफुल इस्लाम खेलते हैं तो इसको पिक कर सकते हो, नहीं तो आप अगर योंग खेलते हैं तो ये भी एक मास्टर पिक होने वाला है। कैप्टन वाइस कैप्टन देख लेते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन की अगर बात करें तो साकिब एक बेस्ट चॉइस होने वाला है कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। इस पिच के ऊपर लिटन दास और तालुकदार ये भी इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। हैरी टेक्टर को कर सकते हो जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा और इन्फॉर्मेटिव लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।